वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको बता दू कि ये वीडियो स्रिप एंटरटेंड्मेंट के लिए बनाया गया है तो इस वीडियो को दिल पे और दिमाग में ना ले इस सिन में देखो इस सिन में इतनी बड़ी स्पेस्शिप आई हुई है लेकिन यहां से स्रिप पीके ही नीचे उतरता है इतनी बड़ी स्पेस्शिप है यहां पे और भी ऐलियन होने चाहिए थे लेकिन नहीं यहां पे स्रिप पीके ही नीचे उतरता है इस सिन में यहां पे दुर दुर तक कोई भी रेलवे ट्रैक नहीं है लेकिन जैसी सीन चेंज होता है वहाँ से तो ट्रेन आना चालो हो जाती है इस सीन में देखो इस सीन में पीके ये बुड़े से बहुत दूर है लेकिन जैसी सीन चेंज होता है पीके ये बुड़े के एकदम पास पोच जाता है इस सिन में रेडियो का पट्टा ये बुड़े के खंदे में है लेकिन जैसे इसी चेंज होता है ये बुड़े के खंदे से पट्टा निकल जाता है इस सिन में जग्गू साइकल को लॉक कर रही है लेकिन इसके हाथ में तो लॉक हाई ही नहीं ये ऐसे ही लगी पड़ी है इसको देखो ये शकल से अंग्रेज लग रहा है लेकिन ये हिंदी का इसे बोल रहा है पुल हो चुका है कोई टिकेट नहीं मिल रहा बात तो सही है इस पूरी मुवी में आपने नोटिस नहीं किया होंगा कि यहाँ पे जग्गु तपसवी जी को मिडल फिंगर दिखाती है ये देखो वो सिन यहाँ पी पिके अपने गाल पर भगवान के स्टिकर्स लगाता है ताकि कोई गाल पे मारना सके लेकिन इसके पेट पे पीट पे तो मार सकते थे भाई इस सिन में पीके जब आ रहा होता है तो दिवाल पे कुछने लिखा होता है लेकिन जब पीके वापस आता है तब यहाँ पे यहाँ पीशाप करना मना है ये लिखा होता है इस सीन में पीके को इतनी बड़ी गाड़े ठुकती है लेकिन पीके का इत्तु सा भी खुन ने लिकलता है इत्तु से भी चोटने लगती है पीके को इस सीन में पीके की चपल चोरी हो जाती है और ये बंदा बोलता है यहाँ पर इतने सारी चपले होती है लेकिन फिर भी PK यहां से चपलने लेता है इस सिन में PK स्रिफ तीनी औरतों से बात करता है लेकिन इसके पीछे इतने सारे औरते पीछे लग जाती है इस सिन में देखो इस सिन में इसके राइट हैंड में कटोरा है और लेफ्ट हैंड में लकडी है लेकिन जैसी scene change होता है इसके right hand में लकड़ी आ जाती है और left hand में कटोरा आ जाता है वा भाई वा कुछ भी कुछ भी इस scene में देखो इस scene में PK स्रिफ एक ही दिवाल पे सबी poster लगा रहा है अरे भाई एक दिवाल पे स्रिफ एक ही poster लगा इससे ज़्यादा लोगों को पता चलेंगा इस scene में देखो इस scene में PK स्टेज के बाजु में खड़ा होता है लेकिन जैसी scene change होता है PK तो स्टेज के सामने से आता है ओ भाई मारो मुझे मारो मारो मुझे मारो मारो इस सीन में देखो इस सीन में भाया इसको चपल से मारता है तो इसकी पगड़ी नीचे गिर जाती है लेकिन जब सीन चेंज होता है इसकी पगड़ी तो इसके सर में लगी होती है इस सीन में रेलेव स्टेशन पे इतना बड़ा बॉम ब्लास्ट हुआ है लेकिन पीके को इत्तुसी भी खरुज नहीं है कैसे भाई इस सीन में जब जग्गू कैसे ड्रक रही होती है तब इसके उपर कोई कवर चड़ा नहीं होता है लेकिन जब कैसे ड्रकती है तब इस पे कवर आ जाता है वाँ भाई वाँ